जय हिंद, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम जुलाई 2019 के पेपर सेकंड को सॉल्व करने जा रहे हैं। इस पेपर में सबसे पहले हम बाल विकास व शिक्षा शास्त्र के क्वेश्चन जो आए हुए हैं उनको डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित वर्णन को निम्नलिखित वर्णन को पढ़िए तथा कोहलबर्ग के नैतिक तर्क की अवस्था को पहचानिए। वर्णन क्या कहा है, क्या वर्णन है? अंतःकरण के स्वचलित नैतिक सिद्धांतों के द्वारा सही कार्य परिभाषित किया जाता है जो कानून एवं सामाजिक समझौते पर ध्यान दिए बिना संपूर्ण मानवता के लिए वैध होता है। तो ये ये नैतिक तर्क जब कोहलबर्ग ने दिया तो नैतिक तर्क वाला ही ऑप्शन सही होगा हमारा। तो नैतिक तर्क वाला जो ऑप्शन है वो देखिए कौन सा है, यंत्रीय उद्देश्य अभिविन्यास यानी किस ओरिएंटेशन का है, ये रॉन्ग है। इसके बाद सामाजिक अभिविन्यास, सामाजिक अनुबंधन अभिविन्यास ओरिएंटेशन, ये भी रॉन्ग होगा। सामाजिक क्रम व्यवस्था अभिविन्यास, ये भी गलत होगा। सार्वभौमिक यानी यूनिवर्सल इथिकल प्रिंसिपल ओरिएंटेशन को लेकर के चले थे कोहलबर्ग ने, तो ये चौथा बहुत अच्छा आंसर है आपका। तो इस प्रकार से इस प्रकार से फोर्थ चौथा वाला हमारा आंसर होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट है, अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा मूर्त क्रियात्मक अवस्था के लिए प्रमुख कौशलों में से एक है। दोस्तों, सबसे पहले कई प्रकार की हमारी अवस्थाएं होती हैं और कौन सा मूर्त अवस्था के लिए कौशल सबसे इंपॉर्टेंट कौशल ये बताना है आपको। सबसे इंपॉर्टेंट कौशल बताना है कौन सा कौशल अच्छा है। ओके, तो सजीवात्मक चिंतन, सुरक्षित रखने की योग्यता, परिकल्पित निगमनात्मक तर्क, द्वितीयक वर्तुल प्रक्रियाएं। तो जो मूर्त क्रियात्मक कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज जो होता है उसमें बच्चा क्या करता है कि एबिलिटी टू कंजर्व कंजर्व करता है, यानी किसी को ये सुरक्षित रखने की योग्यता रखता है। ओके, उसके अंदर एक इंपॉर्टेंट जो स्किल है वो ये है कि वो सुरक्षित रखने की योग्यता रखता है। ओके, ठीक है, चलिए थर्ड क्वेश्चन है, जीन पियाजे एवं लेव वाइगोत्स्की जैसे संरचनावादी अधिगम को किस रूप में देखते हैं? तो बच्चों दो constructivities such as a Jean Piaget and Lev Vygotsky view of learning as, तो संरचनावादी अधिगम को बताने के लिए जीन पियाजे जीन पियाजे और लेव वाइगोत्स्की ने बताया कि उन्होंने बताया कि कौशलों का अर्जन ये गलत है, प्रतिक्रियाओं का अनुबंधन ये गलत है, निष्क्रिय प्रवृत्ति प्रक्रिया ये गलत है। चौथा देखते हैं क्या कह रहा है कि सक्रिय विनियोजन से अर्थ निर्माण की प्रक्रिया यानी प्रोसेस ऑफ मीनिंग मेकिंग। सबसे पहले ये देखिए meaning making by active engagement, ये फोर्थ आंसर होगा। ठीक है, तो लेव वाइगोत्स्की ने बताया कि जो विनियोजन से अर्थ निर्माण की प्रक्रिया होती है, सक्रिय प्रोसेस जो होता है, ठीक है, तो उसके लिए चौथा बहुत अच्छा आंसर होगा। फोर्थ है हमारा समाचार पत्रों से कहानियों, समाचार पत्रों से कहानियों एवं कर्तनों का चयन करना एवं प्रस्तुत करना जो पुरुष एवं महिलाओं दोनों को गैर परंपरागत भूमिकाओं से वंचित से भूमिकाओं में चित्रित करते हैं, निम्नलिखित में से किसके लिए एक प्रभावी रणनीति है? तो जो पुरुष एवं महिलाओं दोनों को गैर परंपरागत भूमिकाओं में चित्रित करता है वो कौन से कहानियां हैं, कर्तनों का हम चयन करेंगे, समाचार पत्रों को चयन करेंगे। तो इसके लिए इसके लिए होता यह है कि हमें न तो ये देखना है कि महिला है और कौन पुरुष है, ना तो महिला के ऊपर हमें आ, आ, महिला को देखना है ना को पुरुष को देखना है। हमें यहाँ कोई भी जेंडर जेंडर रूप से उसको हम दरकिनार नहीं कर सकते। तो सबसे पहले अगर जेंडर को पक्षपात करने के लिए, बढ़ाने के लिए बात कर रहा तो ये सब गलत है। जेंडर स्थिरता को भी गलत है। जेंडर भूमिकाओं को प्रोत्साहित देने के लिए, जेंडर प्रोत्साहित देने के लिए, प्रोत्साहन देने के लिए नहीं, ये भी गलत है। रूढ़िवादी नहीं होना चाहिए। लैंगिक जेंडर रूढ़ी का सामना करने के लिए ये अच्छा आंसर है। लैंगिक जेंडर रूढ़ियों का सामना करने के लिए यानी काउंटर जेंडर स्टीरियोटाइप्स इस प्रकार से होना चाहिए। यानी कहानियां कर्तनों का चयन करना, प्रस्तुत करना जो पुरुष एवं महिलाओं दोनों को गैर पारंपरिक भूमिका में चित्रित करता है, तो इसको हम सामना करने के लिए होता है। ठीक है, चौथा के बाद हम पांचवा क्वेश्चन देखेंगे।
पांचवा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन बच्चे के समाजीकरण में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं? Which of the following play an important role in a children's socialization? Okay, तो इसमें मीडिया, मीडिया भी रखता है भाई, सही है, विद्यालय भी है और परिवार भी है, आस पड़ोस भी है, यानी चारों आंसर, चारों ऑप्शन सही है, चौथा आंसर इज राइट। ओके, चौथा ऑप्शन इज राइट। छठवां है हार्वर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित विशेषताओं से युक्त एक व्यक्ति की बुद्धि को किस प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है? विशेषताएं हैं क्या? दूसरों की मनोदशा, स्वभाव, प्रेरणा तथा अभिप्राय को उचित तरीके से पता लगाने एवं प्रक्रिया करने की योग्यता होनी चाहिए। तो इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इंटरपर्सनल होना चाहिए, इंटरपर्सनल होना चाहिए। तो इंटरपर्सनल सबसे पहले बात है प्रक्रियावादी नहीं है, अंतर्वैयक्तिक नहीं, इंट्रापर्सनल नहीं, इंटरपर्सनल होना चाहिए, यानी इंटरपर्सनल अंतर्वैयक्तिक होना चाहिए, अंत अंतर्वैयक्तिक होना चाहिए, अंतरावैयक्तिक नहीं, अंतर्वैयक्तिक होना चाहिए, अंतर्वैयक्तिक तो होना चाहिए। तीसरा सही आंसर है नैदानिक नहीं होना चाहिए। इस प्रकार से गार्डनर, हार्वर्ड के गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार विशेषताओं को, व्यक्ति की बुद्धि को किस प्रकार से वर्गीकृत करता है अंतर्वैयक्तिक रूप से, ये आंसर सही है। ठीक है, सातवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, बच्चे के मूल्यांकन के निम्नलिखित में से कौन से कारण होने चाहिए? कौन कौन से कारण होने चाहिए उसके मूल्यांकन के लिए? देखते हैं। बच्चों को गैर उपलब्धि वाले, निम्न उपलब्धि, निम्न उपलब्धि वाले, औसत एवं उच्च उपलब्धि वाले के रूप में अलग-अलग करना एवं नाम देना गलत, सॉरी ये, आ, ये गलत क्यों हो सकता है, ये सही होगा, ये हमारा सही है, ये हमारा सही है, क्योंकि अलग-अलग उपलब्ध, उपलब्ध औसत एवं उच्च उपलब्धि करने, उपलब्धि वाले रूप से अलग-अलग करना एवं नाम देना, ये सही है, ये सही है। इसके बाद कक्षा में शिक्षण अधिगम प्रक्रियाओं में सुधार करना, ये भी सही है, ये भी अच्छा आंसर है। समय के साथ बच्चों में होने वाले अधिगम परिवर्तनों एवं प्रगति, परिवर्तनों एवं प्रगति के बारे में पता लगाना तीसरा है। चौथा है बच्चों की, बच्चे की क्षमताओं, संभावनाओं एवं सशक्त पक्षों एवं चुनौतीपूर्ण पक्षों के बारे में माता-पिता के साथ चर्चा करना। तो ये एक्चुअली मूल्यांकन के लिए, मूल्यांकन के लिए जो, मूल्यांकन के लिए सबसे पहली बात है कि कक्षा में शिक्षण अधिगम प्रक्रियाओं में सुधार करना, ये सही है, बट समय के साथ बच्चों में होने वाले अधिगम परिवर्तनों एवं प्रगति प्रगति के बारे में पता लगाना, ये, ये भी अच्छा कारण है, ये भी कारण है अच्छा। बच्चे की क्षमताओं एवं संभावनाओं, सशक्त पक्षों एवं चुनौतीपूर्ण पक्षों के बारे में माता-पिता के साथ चर्चा करना, ये भी सही हो सकता है, क्योंकि उसके अंदर क्या है मूल्यांकन करेंगे तब बताएं, बात करेंगे हम उनके पेरेंट्स से भी। तो ये देखिए, लेकिन इसमें जो गैर उपलब्धि वाले हैं दिया है ना, गैर उपलब्धि वाले, निम्न उपलब्धि वाले, औसत एवं उच्च उपलब्धि वाले के रूप में अलग अलग करना, ये बच्चा, बच्चे से हम नहीं कराएंगे, ये गलत होगा, यानी इसको हम रॉन्ग मानेंगे। सेकंड, थर्ड और फोर्थ आंसर कौन सा सही है देखते हैं किस किस में है। तो थर्ड में तीसरा हमारा आंसर सही होगा। ओके, अगला क्वेश्चन है सामने आपके, निम्नलिखित में से कौन सा प्रगतिशील शिक्षा की अवधारणा के बारे में प्रमुख है? तो प्रत्येक बच्चे की क्षमता एवं संभावना में विश्वास करना ये प्रगतिशील शिक्षा के लिए है, ये नहीं होगा। मानक निर्देश नहीं होगा, बाह्य प्रेरणा ये नहीं होगा। तो आठवां का सेकंड ऑप्शन सही होगा, प्रत्येक बच्चे की क्षमता एवं संभावना में विश्वास करना ये प्रगतिशील शिक्षा की अवधारणा है। ठीक है, अगला है, विकास के वैयक्तिक विभिन्नता को समझने के समझने के लिए क्या महत्वपूर्ण है? विकास के वैयक्तिक विभिन्नता को समझने के लिए क्या कारण है? तो वंशागत विशेषताओं पर विचार करना जो प्रत्येक व्यक्ति को जीवन में विशेष शुरुआत कर देती है। अगला देखते हैं, पर्यावरणीय कारणों कारकों का कारणों कारकों पर विचार करना जो लोगों को प्रभावित करे, ये अगला देखते हैं। शरीर एवं दिमाग के परिपक् परिपक्वन पर विचार करना, ये अगला देखते हैं। नेक्स्ट, वंशागत विशेषताओं के साथ साथ पर्यावरणीय कारकों एवं उसकी पारस्परिक क्रिया पर विचार करना, ये सही आंसर होगा, क्योंकि वैयक्तिक विभिन्नताओं को उसको वंशागत यानी आ, किस प्रकार से उसके एनवायरनमेंट में एनवायरनमेंट के फैक्टरों को उसकी प्रोसेस उनकी पारस्परिक क्रिया पर कैसे विचार करता है, वंशागत विशेषता के साथ साथ पर्यावरणीय कारकों का दोनों का होना चाहिए। ये गलत थे दोनों तीनों। ठीक है, अगला है, नेक्स्ट देखते हैं हम, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्ध कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है, यानी विकास का डेवलपमेंट का सिद्धांत नहीं है, यहाँ दिखा नहीं है। तो देखते हैं, व्यक्ति अलग अलग गति से विकास करते हैं, ये भी सही है। विकास तुलनात्मक रूप से क्रिया करते हैं, ये भी सही है। विकास समय के साथ धीरे धीरे घटित होता है, ये भी सही है। फिर विकास की सटीक गति एवं प्रक्रिया जन्म के समय ही निर्धारित हो जाती है, गलत बात है, जन्म के समय ही नहीं होती है ये, जैसे जैसे उसका डेवलपमेंट होता जाता है, जैसे उसे उसकी उम्र बढ़ती जाएगी वैसे वैसे विकास होता जाएगा। तो चौथा हमारा रॉन्ग आंसर होगा। अगला देखते हैं, अनेक अध्ययनों से पता चलता है कि शिक्षक लड़कियों की अपेक्षा लड़कों से अधिक पारस्परिक क्रिया करते हैं। शिक्षक लड़कियों की अपेक्षा लड़कों से अधिक पारस्परिक क्रिया करते हैं, सही विवेचना क्या है? तो बताना पड़ेगा, लड़कियों की तुलना में लड़कों में शैक्षिक क्षमताएं काफी अधिक होती हैं, गलत बात है। लड़कियों की तुलना में लड़कों को अधिक अवधान की आवश्यकता होती है, यह भी गलत बात है। यह शिक्षण में लिंग पक्षपात का एक उदाहरण है। ये इस प्रकार से ये थर्ड हमारा आंसर सही होगा। बारहवां क्वेश्चन कह रहा कि एक समस्या को मूल एवं अपसारी समाधानों के साथ करने की योग्यता निम्नलिखित में से किसकी एक प्राथमिक विशेषता है? समस्या को मूल एवं अपसारी समाधानों के साथ करने की योग्यता निम्नलिखित में से किस किसकी एक प्राथमिक विशेषता होगी? तो अहं केंद्रित बच्चों के लिए नहीं, क्षतिग्रस्त बच्चों के लिए नहीं, ये है क्रिएटिव स्टूडेंट होना चाहिए, क्रिएटिव चिल्ड्रन होना चाहिए, उनके अंदर ये अपसारी समाधान करने की divergent solution to problem to primary characteristics, इस प्रकार से बच्चों के अंदर, सृजनात्मक बच्चों के अंदर ये सब होता है। Okay, original and divergent solution करने के लिए उनके अंदर शक्ति होती है। अगला है तीसरा, दृश्य रूप से बाधित, दृश्य रूप से बाधित विद्यार्थियों के साथ कार्य करते समय एक शिक्षक को किस प्रकार के अनुदेशन अनुदेशन अनुकूलन करने चाहिए, अनुकूलन करने चाहिए। तो दृश्य रूप से बाधित विद्यार्थियों के साथ कार्य करते समय एक शिक्षक को किस प्रकार से अनुदेशन अनुकूलन करना चाहिए, इसमें से सबसे अच्छा आंसर होगा हमारा स्पष्ट रूप से बोलना एवं छू कर महसूस करने वाली सामग्रियों का आर्थिक अधिक मात्रा में प्रयोग करना चाहिए, ये अच्छा होना चाहिए शिक्षक के अंदर। अगला है सहयोगात्मक अधिगम एवं हम उम्र अहम उम्र साथियों के द्वारा शिक्षण का एक समावेशी कक्षा में किस प्रकार से उपयोग करना चाहिए, किस प्रकार से उपयोग करना चाहिए, तो सक्रिय रूप से आगे बढ़ना चाहिए। ये पहला ही आंसर हमारा सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा समावेशी कक्षा में निम्नलिखित अधिक महत्वपूर्ण अधिक महत्वपूर्ण समावेशी के लिए, यानी इंक्लूसिव एजुकेशन, इंक्लूसिव क्लासरूम कैसे होने चाहिए ये पता होना चाहिए। तो एक रूप निर्देश नहीं होना चाहिए, यूनिफॉर्म नहीं होना चाहिए, मानकीकृत परीक्षण नहीं होना चाहिए, प्रतियोगी अधिगम को बढ़ावा देना गलत, विशेष शिक्षा योजना होनी चाहिए। ये 15, इसका मतलब ये है समावेशी कक्षा में अधिक महत्वपूर्ण होता है कि इंडिविजुअलाइजेशन, इंडिविजुअलाइज्ड एजुकेशन प्लान होना चाहिए अंदर, उसके अंदर। ओके, तो हमारा फोर्थ is right answer. इस प्रकार से सोलहवां क्या कह रहा कि अधिगमकर्ताओं एवं उनकी प्राथमिक विशेषताओं के मिलान युग्मों में से निम्नलिखित में से कौन सा सही है, कौन सा सही है ये बताना है। तो श्रवण ये गलत है, पठन अक्षमता ये है। अधिगमकर्ताओं में उनकी प्राथमिक विशेषताओं में मिलान योग्य में निम्नलिखित में कौन सा सही है? इसमें सबसे पहले बात है पठन अक्षमता, अधिगमकर्ता, धारा प्रवाह पढ़ने एवं लिखने में कमी, ये होना चाहिए। अधिगमकर्ता को उनकी प्राथमिक विशेषता होनी चाहिए, यानी उसकी प्राथमिक विशेषता ऐसी होनी चाहिए कि वो पढ़ने में असक्षम हो, अधिगम वो सही ना पढ़ पाए, लिख ना पाए, ये होना चाहिए लर्नर के अंदर। ओके, अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम के सार्थक सरलीकरण के रूप में परिणित नहीं होता? अधिगम के सार्थक सरलीकरण के रूप में परिणित नहीं होता, ये नहीं लिखा है, यहाँ ध्यान दीजिएगा। तो पहले से विद्यमान ज्ञान से नए ज्ञान को जोड़ना ये सही बात है। दोहराने एवं स्मरण करने को ये यहाँ जहाँ आ जाए ना, यहाँ यहाँ जहाँ रिकॉल आ जाए ना, ये स्मरण करने बढ़ावा देना गलत बात है, ये सरासर गलत बात है, बात गलत बात है, ये बाकी हमारे आंसर सही होंगे। यहाँ स्मरण आ गया वहाँ गलत होगा, क्योंकि हमारी शिक्षा नहीं कह रही है, एजुकेशन पॉलिसी नहीं कह रही है कि हम उसको रटन विद्या सिखाएं। निम्नलिखित में से कौन सा एक संरचनात्मक परिवेश के साथ अनुकूलन नहीं हो सकता? अनुकूलन नहीं हो सकता। संरचना संरचनात्मक कंस्ट्रक्टिविस्ट एनवायरनमेंट नहीं होना चाहिए, ऐसा क्या है? तो अठारहवां का जो आंसर है देखते हैं, विद्यार्थियों को जटिल सार्थक एवं समस्या गलत बात है। एक मिनट, विद्यार्थियों को जटिल सार्थक एवं समस्या आधारित गतिविधियों में लगे रहने के लगातार अवसर प्रदान करना चाहिए, सही बात है। फिर इसके बाद विद्यार्थी सहयोग तरीके से कार्य करते, आपस में कार्य केंद्रित वार्ता करने, ये भी सही बात है। शिक्षक प्रमुख प्रकरणों के संबंध में विद्यार्थियों के विचारों एवं अनुभवों को प्राप्त करें, ये भी सही बात है। फिर अगला देखते हैं, फोर्थ ऑप्शन क्या कह रहा है, अध्यापक विशिष्ट अध्यापक विशिष्ट सत्रावसान मूल्यांकन रणनीतियों को लागू कर, करते तथा प्रक्रियाओं को बचाव प्रक्रियाओं के बजाय प्रदर्शन पर फीडबैक देते, गलत बात है, उनको सर्वमुखी होना चाहिए, यूनिवर्सल होना चाहिए। उन्नीस की बात है, एक शिक्षक को विद्यार्थी को खाली स्थान निर्धारित करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए बजाय खाली स्थान के। तो शिक्षक को कैसा होना चाहिए, उसको एक शिक्षक को विद्यार्थी शिक्षक को विद्यार्थी को अधिगम लक्ष्य अधिगम लक्ष्य करने निर्धारित करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए बजाय प्रदर्शन लक्ष्य के। ठीक है, ये ऊपर ही वाला है, ये देखिए यहीं पास है इसका आंसर। अगला क्वेश्चन बीसवां, निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावी अधिगम रणनीतियों के उदाहरण हैं? तो बीसवां का आंसर होगा, देखते हैं कौन सा। लक्ष्य एवं समय सारणी निर्धारित, ये भी सही है। संगठनात्मक चार्ट या उदाहरणात्मक नक्शे बनाना, ये भी सही है। उदाहरणों एवं गैर उदाहरणों के बारे में सोचना, ये भी सही है। हम उम्र साथी को समझना, ये भी सही है। स्वयं से पूछना, ये भी सही। यानी सभी आंसर हमारे सही होंगे।
निम्नलिखित में कौन सा बाह्य अभिप्रेरणा का उदाहरण है? एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन क्या है? बाह्य अभिप्रेरणा मोटिवेशन क्या है? ओके, तो देखते बच्चों क्या है। आ, क्या कह रहा है कि मैं अपना गृह कार्य करना पसंद करती हूँ क्योंकि वह बहुत आनंदात्मक है। ये सही, ये भी अगला देखते हैं। मैं बहुत अधिक सीखना सीखती हूँ जब मैं अपना गृह कार्य करती हूँ। गृह कार्य करने में से मैं अपनी अवधारणाओं को अच्छी तरह से समझ पाती हूँ। मैं अपना गृह कार्य पूरा करती हूँ क्योंकि शिक्षक प्रत्येक नियत कार्य के लिए हमें अंक देते हैं। तो हद तक, हद तक ये गृह कार्य करना पसंद करती हूँ क्योंकि बहुत आनंद आता है, ये हद तक सही नहीं है। मैं बहुत अधिक सीख सकती हूँ जब मैं अपना गृह, ये भी सही नहीं बात है, ये बाह्य अभिप्रेरणा नहीं है, आंतरिक अभिप्रेरणा है। गृह कार्य करने में मैं अपनी अवधारणाओं को अच्छी तरह समझ पाती हूँ, गलत बात है, ये आंतरिक अभिप्रेरणा के अंदर है। मैं अपना गृह कार्य पूरा करती हूँ क्योंकि शिक्षक, ये शिक्षक जो हो गया बाह्य प्रेरणा देने वाला है, शिक्षक कार्य करने के लिए सही है। ओके, तो फोर्थ is right answer. 22 देखिए, एक प्राथमिक कक्षा कक्ष में एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? प्राथमिक कक्षा कक्ष में शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो केवल उदाहरण देना चाहिए, नहीं। केवल गैर उदाहरण देना चाहिए, नहीं बात है। उदाहरण एवं गैर उदाहरण दोनों देना चाहिए। बच्चे के अंदर प्राथमिक प्राइमरी क्लासरूम तभी कहलाएगा जब उसके अंदर हम एग्जाम्पल्स और नॉन एग्जाम्पल का उदाहरण बताएं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित रणनीतियों में से कौन सी बच, कौन से बच्चों में अर्थ निर्माण को बढ़ावा देगी? तो कौन सा अर्थ निर्माण बढ़ावा देगी, इसमें देखते हैं। अन्वेषण एवं परिचर्चा, ये तो सही बात है। अगला भी देख, सूचनाओं को संचरण गलत बात है। दंडात्मक ये भी गलत, एक रूप ये भी गलत। यानी उसको एक्सप्लोरेशन एंड डिस्कशन दोनों करना चाहिए, अन्वेषण और परिचर्चा दोनों चाहिए, बच्चे में अर्थ निर्माण को बढ़ावा देती है। ओके, अगला क्वेश्चन है, बच्चों की गलतियां एवं भ्रांत धारणाएं खालिस्तान क्या होती है? यानी बच्चों की गलतियां एवं भ्रांत धारणाएं क्या होती हैं? तो देखते हैं इसका आंसर। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में एक महत्वपूर्ण कदम है बच्चों की गलतियां एवं भ्रांत धारणाएं। फिर अगला देखते हैं, ये महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के लिए रुकावट गलत बात है। शिक्षक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में अनदेखी करना चाहिए, ये भी गलत बात है। सूचित करती है कि बच्चों की क्षमताएं वयस्कों की तुलना में गलत बात है, तुलना नहीं करना है, यानी A is right answer. One first है। 25 संरचनात्मक ढांचे में से बच्चों को किस रूप से देखना चाहिए? अगर हमें थोड़ा इसको कंस्ट्रक्टिविटी क्या लिखा है इसमें, कंस्ट्रक्टिविस्ट, हाँ कंस्ट्रक्टिव, कंस्ट्रक्टिव कहने में थोड़ा मेरे को प्रॉब्लम हो रही है। Constructivist frame child is a view as, तो संरचनात्मक बच्चों में बच्चे को संरचना ढांचे में बच्चे को किस रूप से देखना देखा जाता है। तो 25 में क्या कह रहा है कि लघु वयस्क के रूप में से जो बच, जो सभी बच्चों को जैसे आकार, संज्ञान एवं संवेग में वयस्क की तुलना में कर तुलना फिर तुलना कर दिया, ये भी गलत। कोरी पटिया या खाली स्लेट जिसके लिए जीवन अनुभव के द्वारा पूर्ण रूप से आकार दिया जाए, तो <laughs> इसमें किस रूप से देखना चाहिए ढांचे को, संरचनात्मक बच्चे को, तो आकार दिया जाए पूर्ण रूप से आकार, ये भी देखते हैं अगला। यह एक निष्क्रिय प्राणी जिसे, यह एक निष्क्रिय प्राणी जिसे अनुबंधन के द्वारा किसी भी रूप से आकार किया जा सकता, अनुबंधन के द्वारा नहीं, एक समस्या समाधान करने वाला तथा वैज्ञानिक अन्वेषण के रूप में उसको बनाना चाहिए। बाकी सब गलत। ओके, बाकी सब हमारे गलत आंसर है। ओके, नेक्स्ट, अपनी कक्षा में सहयोग अधिगम का प्रयोग करते समय एक शिक्षक की भूमिका किस प्रकार होती है? सहयोग, ठीक है। The a teacher's role while using cooperative learning in her class. Okay, तो बच्चों के अंदर क्या होना चाहिए ये देखते हैं। तो एक मूक दर्शक होना चाहिए, गलत बात, मूक दर्शक नहीं होना चाहिए। कक्षा को छोड़ देना चाहिए, नहीं बात, गलत बात, नहीं छोड़ना चाहिए, ठीक है। अधिगम कराते समय सहयोगात्मक होना चाहिए, प्रत्येक समूह की निगरानी करना चाहिए, टीचर को ये होना चाहिए। ओके, उसको हेल्प करे और प्रत्येक समूह की निगरानी करे को कैसे कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा विकास एवं अधिगम के बीच संबंध को सही तरीके से सूचित करता है? यानी विकास एवं अधिगम के बीच रिलेशन कौन बताता है? तो देखते हैं, विकास एक अधिगम संबंधी नहीं है, ये गलत बात। अधिगम अधिकार, अधिगम विकास का ध्यान किए बिना घटित होता, गलत बात। अधिगम की दर विकास की दर से काफी, हम्म, क्या बात है, ये दर तुलना नहीं करेंगे हम। विकास एवं अधिगम अंतः संबंधी है, दोनों लर्निंग एंड डेवलपमेंट दोनों एक दूसरे के निर्भर होते हैं। चौथा इज राइट आंसर। ठीक है बच्चों, पियाजे के अनुसार विशिष्ट मनोवैज्ञानिक संरचनाएं अनुभव से ही सही अर्थ निकालने के लिए व्यवस्थित तरीके को क्या कहा जाता है? मनोवैज्ञानिक संरचना वाले बच्चों क्या कहा जाएगा पियाजे के अनुसार? तो देखेंगे क्या कहते हैं। मानसिक उपकरण, गलत बात, ये है स्कीमा, स्कीमा आंसर, कहीं भी आपको स्कीमा दिखे ना वहीं आपको आंसर लगाना है, क्योंकि पियाजे के अनुसार वो विशिष्ट यानी स्पेसिफिक साइकोलॉजिकल स्ट्रक्चर बताया था। ओके, स्कीमा में उसके माइंड में होता है। एक उचित प्रश्न सुझाव के द्वारा बच्चे की समझ को उस बिंदु को बहुत आगे ले जाया जा सकता है जिस पर वह अकेले पहुंच सकती है। निम्नलिखित में कौन सा रचना उपयोग कथन में प्रकाशित करती है? ठीक बच्चों, तो देखते हैं समीपस्थ निकटस्थ विकास का क्षेत्र। ये तो आप देख सकते हैं यही जोनल अप्रोक्सीमेट डेवलपमेंट, यही हमारा आंसर होगा। यही अब आगे बढ़ने की आवश्यकता नहीं है। समीपस्थ निकटस्थ विकास का क्षेत्र होना चाहिए। लेव वाइगोत्स्की के अनुसार आधारभूत मानसिक क्षमताओं को मूल रूप से किसके द्वारा उच्च संज्ञानात्मक प्रक्रिया को बदलना चाहिए? तो लाइगोत्स्की के तो लेव वाइगोत्स्की ने बोला था कि सोशल वोशल के बारे में बात कर रहा था, मानसिक क्षमताओं के रूप में किसके द्वारा उच्च संज्ञानात्मक, तो उन्होंने बताया था कि सोशल, क्योंकि लेव वाइगोत्स्की सोशलाइजिस्ट है, सोशलिस्ट है, तो सामाजिक परस्पर क्रियाएं होना चाहिए उसके अंदर, सोशल इंटरेक्शन होना चाहिए, यानी इस प्रकार से सेकंड is right answer. तो बच्चों हम इस वीडियो में सीडीपी चाइल्ड डेवलपमेंट साइकोलॉजी के क्वेश्चनों को हमने सॉल्व किया। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले जैसे कि जुलाई के बाद, जुलाई सेकंड पार्ट हो गया, जुलाई के बाद दिसंबर के पेपर को लेकर आ रहे हैं हम। आज के लिए बस इतना ही। सो thank you, जय हिंद।